मैं SUNILJEE KHANTI BIHARI शुद्ध भारतीय, आप बिहार के तमाम छात्रगण जो कि बारहवीं कक्षा में अध्ययनरत हैं उनके लिए जीव विज्ञान का पंद्रहवां अध्याय लेकर के आपके सामने हाजिर हूँ और मैं इसको कोशिश करूँगा कि एक ही लेक्चर में इसको समाप्त कर दूँ, अच्छा ढंग से समझा दूँ, अतः आप इसको ध्यानपूर्वक सुने। इस चैप्टर का नाम है JaivVividhataAwamSanrakshan। तो ये विश्व, ये पृथ्वी जैव विविधताओं से भरी पड़ी है। यदि हम इसको संरक्षित नहीं करेंगे तो सृष्टि नष्ट हो जाएगा। ऐसा नहीं कि यदि हम एक जाति, एक समुदाय, इसको यदि हम नष्ट करते हैं तो दूसरा समुदाय पर असर स्वतः ही पड़ेगा, इसलिए इसको संरक्षित करना जरूरी है। तो पृथ्वी जैव विविधताओं से भरा पड़ा है और पृथ्वी पर लगभग बीस हजार जातियाँ चींटियाँ की है, तीस हजार जातियाँ झिंगुर या जिसको हम कहते हैं कीड़ा की है, बीटल भी उसको अंग्रेजी में कहते हैं। अट्ठाईस हजार जातियाँ मत्स्य की, मछलियों की है। इतनी वैरायटीज हैं, इतनी विविधता है। तो जैविक विविधता को हम लोग तीन आधार पर बांट सकते हैं। एक अनुवांशिक विविधता, दूसरा जातीय स्पेसीज विविधता और तीसरा पारिस्थितिकीय विविधता। तीन आधार पर, पुनः याद रखिएगा, एक अनुवांशिक विविधता, दूसरा जातीय स्पेसीज विविधता जिसको अंग्रेजी में कहते हैं, और तीसरा पारिस्थितिकीय विविधता। अनुवांशिक विविधता में अनुवांशिक स्तर पर वितरण क्षेत्र में विविध, विविधता है, उसमें वेरिएशन है। जैसे कि अनुवांशिक विविधता में एक सक्रिय रसायन है जिसको रेसरपिन हम लोग कहते हैं। इसके क्षमता के आधार पर और अथवा उसके कंसंट्रेशन सांद्रता के आधार पर हम उसको अलग-अलग से उसको हम विभाजित करते हैं। तो भारत में लगभग पचास हजार से अनुवांशिक रूप से भिन्न, आश्चर्य लगेगा आपको कि भारत में लगभग धान की प्रजाति अनुवांशिक रूप से पचास हजार से अधिक आपको भिन्न है, जेनेटिक रूप से अलग, और एक हजार से अधिक आम की प्रजातियाँ। आपको आश्चर्य लगेगा। तो पुनः मैं आपसे पूछ रहा हूँ, जो भारत में कितनी धान की प्रजातियाँ अलग-अलग अनुवांशिक रूप से भिन्न हैं, तो लगभग पचास हजार, और आम लगभग एक हजार से अधिक। अब जातीय स्पेसीज के बारे में जानें तो जातीय स्पेसीज जैसे कि पश्चिम घाट में चले आते हैं, जैसे आप महाराष्ट्र में चले आइए तो महाराष्ट्र में पश्चिम घाट के तरफ चले आते हैं, तो पूर्वी घाट से वहाँ पर जा-, जाति की भिन्नता ज्यादा है। वहाँ की जो स्पेसीज है, वहाँ के पौधे के, वहाँ के जंतु के, वहाँ के प्राणी के, ये, ये इसकी विविधता अधिक है। ये जातीय आधार पर हुआ। पारिस्थितिकीय जिसको हम लोग इकोलॉजिकल वेरिएशन कहते हैं, तो इकोलॉजिकल ये होता है कि जैसे आप देखिए कि भारत में रेगिस्तान हुआ, वन हुआ या प्रवाल भित्ति हुआ, और मान लीजिए आर्द्र भूमि हुआ तो यहाँ की जो परितंत्र है वो नॉर्वे जहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंडा होती है उससे भिन्न है। प्रकृति यहाँ पर ज़्यादा समृद्ध बनाया है और इस इस समृद्धि को, इस वेरिएशन को बनने में लाखों वर्ष लगता है। लेकिन लेकिन आप यहाँ पर आश्चर्य होगा, लेकिन यदि हम इसको क्षय करेंगे, इसको नाश करेंगे, नष्ट करेंगे, तो मात्र दो शताब्दी से कम समय में, 200 वर्ष में ही यह नष्ट हो जाएगा। इसलिए बनाने में लंबा समय लगता है, बहुत हज़ारों हज़ार वर्ष, लाखों लाख वर्ष लगती हैं, लेकिन नष्ट करने में 100-200 वर्ष में वो नष्ट हो सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि पृथ्वी तथा भारत में कितनी अलग-अलग जैव विविधता है। तो जैसे International Union for Conservation and Nature and Natural Resources, जिसको आईयूसीएन कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में, इसके 2004 के अनुसार ये बतलाई गई है कि जंतु और पादप या प्लांट जिसको हम कहते हैं, पौधा जिसको कहते हैं, इसके लगभग डेढ़ मिलियन से अधिक स्पेसीज यहाँ हैं। लेकिन अभी भी बहुत सारे स्पेसीज, अभी भी बहुत सारे वैरायटीज के बारे में अभी भी जानकारी नहीं है। रॉबर्ट मे ने कहा है कि इस पृथ्वी पर लगभग वैज्ञानिक रूप से उन्होंने एक संतुलित अध्ययन किया है कि सत्तर लाख तक का उन्होंने जातीय विविधता ये माना है, और ये थोड़ा सा बेहतर व्याख्या भी लगती है। और उनके आकलन के अनुसार कि इस सत्तर प्रतिशत से अधिक इसमें जंतु हैं, जिसमें शैवाल हो और अच्छा, जबकि शैवाल, कवक, ब्रायोफाइटा, आवृतबीजी, अनावृतबीजी, इन सब जैसे पादप हुए तो पादप हुए तो ये 22 प्रतिशत से अधिक नहीं है। तो आपको आश्चर्य होगा कि 70 प्रतिशत से अधिक जंतु और इनका 22 प्रतिशत है। जंतुओं में कीट सबसे अधिक जातीय वर्ग समूह में है, जो संपूर्ण जाति का वैरायटीज का 70 प्रतिशत से अधिक सिर्फ़ कीट ही है। और इसका अर्थ हुआ कि 10 जंतु को यदि हम लेते हैं एवरेज तो उसमें सात कीट ही मिलेगा। तो आप पुनः मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि यदि 10 जंतु को लेंगे तो लगभग कितना कीट मिलेगा? तो सात सात कीट मिलेगा, अर्थात कि सेवेंटी परसेंट कीट ही हमको मिलेगा। अब अगला, संसार में यदि कवक जातियों की हम देखें तो उस स्थिति में सिर्फ़ कवक यदि हम लोग लेते हैं कि यदि हम लोग कवक ही लेते हैं तो उसकी संख्या मछली, उभयचर जिसको एम्फीबिया कहते हैं, उभयचर कहते हैं कि जो स्थल पर भी रहे और जल में भी रहे, दोनों स्थान पर रहता है, उससे कहीं सरीसृप हुआ, रेप्टाइल्स कहते हैं, स्तनधारी मैमल्स कहते हैं, इनसे सिर्फ़ कवक कहीं ज़्यादा हैं। भारत का भूमि क्षेत्र, जैसा कि हम जानते हैं कि दो दशमलव चार प्रतिशत है पूरे विश्व का, लेकिन संसार का लगभग बारह बारह महा इसमें कि संसार का लगभग यदि हम ये कहें कि कुल जैव विविधता का आठ दशमलव एक प्रतिशत भारत में ही अवस्थित है। इसका माने कि यदि हम डिफरेंशिएशन के आधार पर करें तो भारत बारह महाविविध देश में भारत भी एक है। भारत में लगभग पैंतालीस सौ प्लांट की वैरायटीज मिलती। कितनी? याद रखेगा, पैंतालीस सौ वैरायटीज। इसमें दो गुना से अधिक जंतु जातियाँ इसके बारे में उल्लिखित किया गया है। वास्तव में अभी कई जीवित जातियों के तो बारे में खोज किया जाना बाकी है। रॉबर्ट मे के अनुसार 22 प्रतिशत जाति की ही सिर्फ़ खोज हुई है और इनकी अनुपात में भारत का विविधता का आकलन यदि करें तो एक लाख से अधिक प्लांट वैरायटी है और तीन लाख से अधिक जंतु की प्रजातियाँ खोज होना शेष है, बचा हुआ है, अभी बहुत कुछ बचा हुआ है खोजना। तो इस कार्य को पूर्ण करने के लिए बहुत ही प्रशिक्षित लोगों की ज़रूरत है, ज्ञानी लोगों की ज़रूरत है, प्रबुद्ध व्यक्ति की ज़रूरत है, जिनको इस फ़ील्ड में इंटरेस्ट है। उतना व्यक्ति अभी संभव भी नहीं है भारत में, क्योंकि भारत अभी अन्य समस्याओं से पीड़ित है। अब अगला जो अध्ययन करते हैं कि जैव विविधता का पैटर्न क्या है, इसका प्रारूप क्या है। तो जैसे भूमध्य रेखा विषुवत रेखा कहते हैं, उससे ध्रुव की ओर जाएँगे तो जैव विविधता घटती है। कारण भी है कि जैसे आप साढ़े तेईस डिग्री अक्षांशीय सीमा उत्तर से लेकर के साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में आइएगा तो यहाँ पर शीतोष्ण या यहाँ पर हम कहेंगे कि ये उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र है, यहाँ पर ज्यादा आपको जीव विविधता मिलेगी। लेकिन जैसे जैसे आप शीतोष्ण और ध्रुवीय प्रदेश में जाइएगा, ठंडा प्रदेश में जाइएगा, तो वहाँ पर इसकी संख्या घटते चले जाएगी। जैसे कि एक, जैसे कि एक उदाहरण देता हूँ कि भूमध्य रेखा क्षेत्र में कोलंबिया में चले जाइए तो चौदह सौ प्रकार के पक्षी की जातियाँ ये मिलती है। लेकिन वहीं पर आप अमेरिका, जो एक अमेरिका के न्यूयॉर्क में आप चले जाइए, जो 41 डिग्री पर उत्तर उत्तर में है, वहाँ ठंडा ज़्यादा मिलती है, तो 105 प्रकार के पक्षी की प्रजातियाँ हैं। वहीं आप ग्रीनलैंड में चले जाइए, जो इकहत्तर डिग्री उत्तरी अक्षांश पर अवस्थित है, वहाँ पर मात्र आप पाएँगे कि छप्पन प्रकार की ही पक्षी जातियाँ ये आपको मिलेगी। लेकिन भारत में स्थिति बहुत अच्छी है, चूँकि ये भारत का एक बहुत बड़ा भूभाग उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में पड़ता है, भारत में गर्मी ज़्यादा पड़ती है, इसलिए यहाँ पर 1200 से अधिक पक्षी की प्रजातियाँ मिलती है। तो भारत में लगभग कितनी प्रजातियाँ इसमें मिलती हैं? तो 1200 से अधिक।
पक्षी की जातियाँ ये मिलती हैं। दक्षिण अमेरिका के अमेजन यदि क्षेत्र में चले जाएगा, बहुत बड़ा जंगल है, उष्णकटिबंधीय वर्षा का क्षेत्र पड़ता है, वहाँ पर चालीस हज़ार से ज़्यादा, फोर्टी थाउज़ेंड वहाँ पर प्लांट की वैरायटीज मिलती है, तीन हज़ार से ज़्यादा मछलियाँ की वैरायटीज हैं, तेरह सौ से ज़्यादा पक्षी की वैरायटी हैं, और चार सौ सत्ताईस, चार सौ सत्ताईस, फोर ट्वेंटी सेवन स्तनधारी हैं, फोर ट्वेंटी सेवन उभयचर हैं जो जल में भी रहते हैं, स्थल पर भी रहते हैं। तीन सौ अठहत्तर, थ्री सेवेंटी एट सरीसृप हैं जिसको रेप्टाइल्स कहते हैं, और एक लाख पच्चीस हजार के लगभग one lakh twenty five thousand ये अकशेरुकी जातियाँ, अकशेरुकी माने जिनको रीढ़ नहीं होता है। इस तरह से हम आप ये कह सकते हैं कि इनमें विविधता बहुत ज्यादा है और अभी भी दो लाख कीट प्रजातियाँ का खोज किया जाना यहाँ अभी बाकी है। आप समझ सकते हैं कि अमेजन कितना ज्यादा जैव विविधताओं से भरा हुआ है। अब जाति उद्भेदन का आमतौर पर ये पता करना इस समय का कार्य है, और ऐसा नहीं, या जाति जो नया जाति आता है जिसको जाति उद्भवन कहते हैं, इसमें टाइम लगता है। ऐसा नहीं है जो नई जाति तुरंत विकसित हो जाती है। प्राचीन समय में बार-बार हिमनदन होता था, इसके कारण क्या होता, जबकि उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में लाखों वर्ष, इसमें लाखों वर्षों में आप देखेंगे कि जब अबाध स्थिति रहती थी, वहाँ पर ज्यादा डिस्टरबेंस नहीं होता था, ज्यादा व्यवधान नहीं होता था, तो वहाँ पर जाति विविधता अच्छा मिलता था। जबकि आप, जबकि आप ध्रुवीय क्षेत्र में जाइएगा तो वहाँ विविधता, चूँकि वहाँ पर बर्फ जमा रहता था इसलिए नहीं मिलता था। आप दक्षिण ध्रुव पर चले जाइए, उत्तरी ध्रुव पर चले जाइए, बर्फ जमा रहता है, वहाँ पर आपको जैव विविधता नहीं के बराबर मिलेगी। तो इस तरह से हम लोग कहते हैं कि जाति विकास के विविधता के लिए उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में चूँकि सौर ऊर्जा ज्यादा उपलब्ध होता है, इससे आपको जैव विविधता ज्यादा पाई जाती है और जैव विविधता अधिक होती है। तो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में जहाँ गर्मी ज्यादा होगा वहाँ ज्यादा होगा, जहाँ ठंडा ज्यादा होगा वहाँ कम होगा। अब जातीय विविधता में पारितंत्र का महत्व, इकोसिस्टम का महत्व। तो पहले लोग ये मानते थे कि जिस समुदाय में अधिक जातियाँ होंगी वहाँ, वहाँ पर, या हम ये कह सकते हैं कि वहाँ पर या इकोलॉजिक, इकोलॉजिकल बैलेंस जो है वो नहीं होगा, या इकोलॉजिकल बैलेंस में या, या हम कहेंगे कि इस, इसका ये था कि जितना अधिक से अधिक वैरायटीज होगी पहले ये मानना था कि जितना अधिक जैव विविधता होगी उसका इकोलॉजिकल बैलेंस गड़बड़ होगा, लेकिन अब वो एकदम बिल्कुल भिन्न है, 180 डिग्री उलट गया। अब ये मानना है कि जितना जैव विविधता होगी उतना ही अच्छा इकोलॉजिकल बैलेंस होगा, पारिस्थितिक संतुलन होगा। इसलिए कोई एक स्पेसीज समाप्त हो जाता है तो पारिस्थितिक संतुलन चौपट हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा। अब जैव विविधता की क्षति, आखिर इसमें की क्षति हो रही है, वास्तविकता है, इसको बचाना है। तो देखिए, पृथ्वी पर जैव संपदा तेजी से हानि हो रही है, ये सत्य है। इसके लिए जिम्मेवार कौन है? मनुष्य। सबसे पहले जिम्मेवार कौन है? मनुष्य। जैसे आईयूसीएन का रिपोर्ट के अनुसार लाल सूची बनाया हुआ है कि ये आपको रेड, रेड जोन में है कि इस पर ध्यान देना है कि पिछले पांच सौ, 500 वर्षों में, 500 वर्षों में सात सौ चौरासी जातियां, जिसमें 338 कशेरुकी हैं जिनको रीढ़ की हड्डी होती है, तीन सौ उनसठ, थ्री फाइव नाइन और कशेरुकी हैं जिनको रीढ़ की हड्डी नहीं होती है, और सत्तासी तरह के प्लांट विलुप्त हो गए हैं, समाप्त हो गए हैं। याद रखेंगे 500 वर्ष में कितनी, तो सात सौ चौरासी आ जाती है, जिसमें 338 कशेरुकी है, तीन सौ उनसठ अकशेरुकी है और सतासी प्लांट हैं। तो इस तरह से विश्व में 15,500 से अधिक जातियां विलुप्त हो गई हैं, जिसमें 12% पक्षी, 23% स्तनधारी, 32% उभयचर और 31% आवृतबीजी। पुनः याद रखिएगा, 12% पक्षी विलुप्त हो गया, 23% स्तनधारी विलुप्त हो गया, 32% उभयचर विलुप्त हो गया, 31% आवृतबीजी विलुप्त हो गया। आप समझ सकते हैं कि कितनी खर। अब पारिस्थितिक विद ने चेतावनी दे डाली है, यदि यही दर जारी रहा तो 100 वर्षों में पृथ्वी की आधी जातियां विलुप्त हो जाएगी। और अब जैव विविधता का क्षति का आखिर कारण क्या है? तो क्षति का कारण यह है कि आवासीय क्षति का विखंडन। हम लोग क्या करते हैं कि जैसे पृथ्वी में 14% पहले वन था, लेकिन अब 6% रह गया है। उसका कारण क्या है? करोड़ों जातियां ऐसा हैं कि वो आप अपने आवास को बढ़ाने के लिए, सोयाबीन की खेती करने के लिए या फिर जानवर के चारागाह के लिए वन को साफ करते चले जा रहे हैं, साफ करते चले जा रहे हैं, जिसके कारण जी, और ये अमेजन वन में ये सोयाबीन की खेती के लिए और चारागाह के लिए ये, ये घटनाक्रम किया गया था। और, और भी भिन्न भिन्न कारणों से कहीं पर झूम खेती की जाती है, कहीं पर कुछ ऐसे भी हैं लकड़ी का, का उसमें दोहन किया जाता है, लकड़ी काटा जाता है, तो इस तरह से कहीं पर आग लग जाती है, तो इस तरह से आपको वन की क्षति हो रही है, वन की क्षति हो रही है, इसके कारण प्रदूषण भी फैलता है। ये आवासीय क्षति के कारण ये जैव विविधता का एक क्षति का कारण ये है। अति दोहन कहा जाता है कि जब आवश्यकता आपकी लालच में बदल जाएगी तो अति दोहन शुरू हो जाता है, उसको, उसको अनियंत्रित रूप से दोहन किया जाता है। विदेशी जातियों का आक्रमण, कभी-कभी बाहरी जातियां का अनजाने में या जानबूझ करके किसी उद्देश्य से लाया जाता है। जैसे नील नदी में चले आइए, नाइल पर्च नाम का जो पूर्वी अफ्रीका के विक्टोरिया झील में डाल दिया गया तो झील में रहने वाली 200 से अधिक जातियाँ मत्स्य थी, वो विलुप्त हो गए। गाजर घास जिसको हम लोग पार्थेनियम भी कहते हैं, लेंटाना और हाइसिंथ जैसे आक्रामक खरपतवार है, ये आपको देसी जाति की, देसी जाति की पौधा को चट कर जाती है, विलुप्त कर जाती है, समाप्त कर देती है। तो ये इतना खतरनाक होता है। तो ये जाने अनजाने में चला आता है। कभी कभी मान लीजिए जान करके लाते हैं और कभी कभी अनजाने में। अब आता है सह विलुप्ता। सह विलुप्ता में क्या है कि मान लीजिए कोई ऐसा दो जाति है जो एक दूसरे पर निर्भर है, यदि उसमें एक जाति विलुप्त होगा तो दूसरा जाति स्वतः ही विलुप्त हो जाएगा, उसको सह विलुप्ता कहते हैं। सह मीन साठ, विलुप्ता माने लोपित हो जाना। जैसे मान लीजिए कि कोई पादप ऐसा है, कोई जंतु ऐसा है, जैसे मान लीजिए कि एक परपोषी है और यदि परपोषी विलुप्त हो गया तो उसमें जो परजीवी पनपता है वो अपने आप ही विलुप्त हो जाएगा। तो विलुप्त हो जाएगा तो इसमें जैसे मान लीजिए एक प्लांट का विलोपन हो जाता है तो उस पर यदि कोई कीट निर्भर है तो वो अपने आप विलोपित हो जाएगा, अपने आप विलोपित हो जाएगा। तो ये इसको सह विलुप्तता कहते हैं, इस पर भी ध्यान देना है। अब जैव विविधता को संरक्षित कैसे करें, कैसे कंजर्व करें, तो देखिए इसको कंजर्व करने के लिए यदि हम लोग कुछ तरीका अख्तियार करें, यदि हम लोग कुछ विधि व्यवस्था को मजबूत करें तो संरक्षित कर सकते हैं। जैसे कि पच्चीस, जैसे कि पच्चीस हजार से अधिक पादप या प्लांट ऐसे हैं जिसको हम लोग जैव विविधता, सबसे पहले तो हम ये जानना चाहते हैं कि क्यों संरक्षित करें, क्या क्या कारण है। तो इसको संरक्षित करने का कारण, जैसे पच्चीस हजार प्रजातियाँ पौधा का ऐसा है जिसका हम इस्तेमाल दवा बनाने में करते हैं, औषधि बनाने में करते हैं। अमेजन वन ऐसा है जो पृथ्वी के वायुमंडल को 20% ऑक्सीजन प्रकाश संश्लेषण से सिर्फ प्रदान करता है, इसलिए अमेजन को हम पृथ्वी का फेफड़ा भी कहते हैं। तो उस स्थिति में आप समझ सकते हैं कि यदि आप ऑक्सीजन का सिलेंडर खरीदने जाइएगा, अभी कोरोना काल में ऑक्सीजन का सिलेंडर कितना महँगा बिकता है वो आपको भी पता होगा। और इसका, और जो प्रकृति ने आपको दिया है, वन ने आपको दिया है, पौधा ने आपको दिया है, आप उसको नष्ट कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और दार्शनिक और आध्यात्मिक रूप से भी यह समझने की आवश्यकता है कि प्रत्येक जाति का अपना महत्व है, उसका अपना एक, एक, एक उसका दैविक, आध्यात्मिक, सांस्कृतिक उसका मूल्य है, महत्व है, उसकी रक्षा करनी चाहिए। अब आते हैं कि जैव विविधता को हम लोग कैसे संरक्षित करेंगे। जैव विविधता को यदि हम कुछ तरीके, कुछ नियम, कुछ कानून, कुछ लॉज इसको लगाएँ तो इनको हम संरक्षित रख सकते हैं। जैसे जैव विविधता के हॉट स्पॉट को चयन करें और हॉट स्पॉट को विशेष सुरक्षा द्वारा यदि हम इस पर ध्यान देंगे तो 30% तक हम विलोपन कम कर सकते हैं। इसके लिए जैसे भारत में राष्ट्रीय उद्यान है, वन्य जीव अभ्यारण्य है, उसके बाद बायो रिजर्व है, जैसा भारत में स्थापित किया गया है उसको हम यदि अन्य देशों में भी स्थापित करेंगे, सही ढंग से लागू करेंगे तो निश्चित ही संकटग्रस्त जातियां हैं वो बच जाएंगे। जैसे संकटग्रस्त जाति हैं उनके युग्मक गैमिट को क्रायोजेनिक पद्धति से, या इसको कहते हैं कि क्रायो प्रिजर्वेशन, निम्न ताप परीक्षण पर लंबे समय तक इसको हम रख सकते हैं, रख सकते हैं और उसमें उसको हम कंजर्व कर सकते हैं। आईवीएफ टेक्निक, जिसको हम कहते हैं अंडे का पात्रे निषेचन, व्यापारिक महत्व के अनुवांशिक प्रभेद के बीज को लंबे समय तक इसको बीज बैंक में रखा जा सकता है। आईवीएफ टेक्निक, जिस तरह से आईवीएफ टेक्निक का अब, अब बांझपन की समस्या को दूर करने के लिए महिलाओं के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, महिला और पुरुष के लिए भी, ताकि उनको प्रजनन योग्य बनाया जा सके। और इसके बाद कुछ नियम कानून बना करके, जैसे जैव विविधता की कोई भी राजनीतिक सीमा नहीं है, ऐसा नहीं है जो खासी देश करेगा, पूरे विश्व को करना है, मिल करके करना है, सामूहिक उत्तरदायित्व रखना है, ये नहीं जो फलाना देश करेगा और दूसरा देश नहीं करेगा। इसके लिए 1992 कब उन्नीस सौ बिरानवे में जैव विविधता पर ऐतिहासिक सम्मेलन आयोजित किया गया था। सन 2002 में अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में सतत विकास पर विश्व शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था। कब? तो उन्नीस सौ बिरानवे में। जरा जवाब देना कहां? तो रियो डी जेनेरो में जैव विविधता पर सम्मेलन आयोजित किया गया था, ऐतिहासिक सम्मेलन। कब? उन्नीस सौ बिरानवे में। अरे SUNILJEE KHANTI BIHARI पूछ रहा है। और 2002 में अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में विश्व शिखर सम्मेलन सतत विकास पर आयोजित किया गया था, जिसमें विश्व के 190 देश भाग लिए थे और कहा गया था कि 2010 के बाद जैव विविधता में कमी हर हाल में लाई जाएगी। इस तरह से जैव विविधता का संरक्षण अत्यंत ही आवश्यक है। और आपका BIOLOGY का पंद्रहवां चैप्टर यहीं समाप्त हुआ और मैं SUNILJEE KHANTI BIHARI यहीं पर आपसे विदा ले रहा हूं। और यदि आपको ये लेक्चर सीरीज पसंद आया तो मैं आपसे यही आग्रह करूंगा कि आप इसे सब्सक्राइब करें, बिल्कुल फ्री है। जय बिहार, जय भारत।